नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। दोस्तों, एक बहुत बड़ी रिपोर्ट आ रही है। रिपोर्ट ये आ रही है, BCCI MS Dhoni से रिक्वेस्ट कर रही है कि वो स्टेफन फ्लेमिंग को कन्विंस करें कि वो इंडियन टीम के Head Coach के लिए Post के लिए अप्लाई करें। मतलब जो इनने एप्लीकेशन नहीं जारी की ना BCCI ने कि हमें Team India का नया Head Coach चाहिए, इसलिए उन्होंने एप्लीकेशन जारी की है। तो कई लोगों ने एप्लीकेशन का फॉर्म भरा है, लेकिन जो BCCI चाहती थी कि Gautam Gambhir, Ricky Ponting, Stephen Fleming, इनमें से कोई एक तो फॉर्म भरे, इनमें से किसी ने भी फॉर्म नहीं भरा है। और BCCI चाहती है कि स्टेफन फ्लेमिंग, रिकी पॉन्टिंग या गौतम गंभीर ही Team India के Head Coach बने, ऐसी BCCI की इच्छा है। अब स्टेफन फ्लेमिंग ने अप्लाई तो करा नहीं है ये Head Coach की Post के लिए, तो BCCI ने एक नया तिकड़म बिठाया है। क्या बिठाया है कि MS Dhoni से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप स्टेफन फ्लेमिंग को कन्विंस कीजिए। अब MS Dhoni और स्टेफन फ्लेमिंग का पता आपको कितना अच्छा रिलेशन है। सीएसके में 2008 से एक साथ है। 2008 में तो सीएसके के लिए बल्लेबाजी भी की है स्टेफन फ्लेमिंग ने। 2009 से सीएसके के Head Coach है, अभी 2024 तक भी है और अगले साल भी रहेंगे, मतलब 16-17 साल का रिलेशन है। और अगर MS Dhoni रेडी हो जाते कन्विंस करने के लिए स्टेफन फ्लेमिंग को, तो स्टेफन फ्लेमिंग अप्लाई भी कर देंगे। अब वैसे देखा जाए तो मेरे हिसाब से तो गौतम गंभीर बन जाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि यार जब से गौतम गंभीर केकेआर के मेंटोर बने, केकेआर के दिन बदल गए, वो फाइनल में चली गई है। और इस साल केकेआर ने एक इतिहास भी रच दिया है। क्या इतिहास रचा बताऊं आपको? केकेआर ने पहली बार नंबर वन पर फिनिश किया है आईपीएल की पॉइंट्स टेबल में। तो केकेआर ने इतिहास रचा है किसकी मेंटोरशिप में? गौतम गंभीर की। और गौतम गंभीर ने आईपीएल 2024 से पहले पूरी टीम को रिलीज कर दिया था। आपको बताऊं तो मैं सिर्फ वैभव अरोरा, हर्षित राणा और कुछ बैट्समैन थे जैसे रिंकू सिंह, नीतीश राणा, श्रेयस अय्यर, इतने को ही रखा था गौतम गंभीर ने। बाकी सबको नए नए सिरे से खरीदा, सभी खिलाड़ियों को। अब उसमें गुरबाज को भी रिटेन करा था इन्होंने, फिल सोल्ट को खरीदा इन्होंने, हालांकि वो जेसन रॉय के रिप्लेसमेंट के तौर पर आए। सुनील नारायण से ओपनिंग करवाई, एक बोल्ड डिसीजन था। इसलिए अगर गौतम गंभीर भी Team India के Head Coach बनते ना तो मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी होगी। हालांकि स्टेफन फ्लेमिंग के अंडर में भी सीएसके ने पाँच बार आईपीएल ट्रॉफी जीती है, उसके बाद लगातार प्लेऑफ्स में क्वालिफाई की है, सिर्फ 2020 में नहीं की थी और 2024 में नहीं की है। उसके अलावा तो लगातार करती ही आई है प्लेऑफ्स में क्वालिफाई सीएसके, है ना।
सही बोल रहा हूँ ना मैं कि कोई सा एक साल गलत बोल रहा हूँ कि उस साल प्लेऑफ्स में क्वालिफाई नहीं की थी। हालांकि इतना कंफर्म है कि सिर्फ दो बारी प्लेऑफ्स में क्वालिफाई नहीं की है सीएसके इन सत्रह सालों में, उसके अलावा हर साल में प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करती है। मैंने तो आपको सिर्फ ये खबर देने के लिए ये वीडियो बनाई थी कि BCCI रिक्वेस्ट कर रही है MS Dhoni से कि आप स्टीफन फ्लेमिंग को कन्विंस करें कि वो इंडिया की पोस्ट के लिए या इंडिया की Head Coach की Post के लिए अप्लाई करें। ठीक है ना दोस्तों, क्लियर है? तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाबा जय हिंद, वंदे मातरम।